जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SHARMA FANTASY GROUP में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे India versus other T twenty match के बारे में। दोस्तों यह मैच derbyshire और इंडिया के बीच खेला जाएगा। दोस्तों यह मैच एक तरह का वार्म अप t20 match है। तो दोस्तों इस मैच को आप इंटरनेशनल मैच नहीं समझिएगा, यह जस्ट एक बीसीसीआई ने वार्म अप मैच के लिए derbyshire को रिक्वेस्ट किया था, जिससे दोस्तों आज के दिन दोस्तों रात के 11 बजे दोस्तों ये मैच स्टार्ट होने वाला है, derbyshire और इंडिया का वार्म अप t20 match. लेकिन दोस्तों मैं बता दूं दोनों टीमों का दोस्तों दोनों जो टीम है derbyshire और इंडिया, दोस्तों दोनों टीमों का playing 11 बहुत ही मजबूत है। ये एक वार्म अप मैच दोस्तों नाम के लिए, लेकिन मैं बता दूं दोस्तों बहुत ही सुपर मैच होने वाला है। डैट मीन्स दोस्तों हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिलेगा। और इस ग्राउंड का दोस्तों जो रिकॉर्ड भी है derbyshire ग्राउंड का दोस्तों बहुत ही हाई स्कोरिंग मैच होते हैं इस ग्राउंड पे, क्योंकि दोस्तों ग्राउंड बहुत छोटा है और यहाँ पे सिक्स बहुत लगते हैं। और आपको भी मालूम है दोस्तों इंडिया के तरफ से जो भी आयरलैंड के आयरलैंड वाले मैच में खेल रहे हैं दोस्तों सेम टीम आपको खेलते हुए नजर आएंगे। और दोस्तों सेम derbyshire का दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कुछ इंपॉर्टेंट और बड़े प्लेयर्स जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जिनके बारे में मैं भी आपको नहीं मालूम हो दोस्तों, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरह से आज का कॉम्बिनेशन बनाना है। दोस्तों मैं बता दूं इंडिया का टीम स्ट्रांग है, लेकिन दोस्तों derbyshire का भी टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और derbyshire का दोस्तों ये होम ग्राउंड है, तो ये बात का ख्याल रखिएगा यदि आप कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो। तो इस वीडियो में मैं आपको एक इंडिया को फेवर करके टीम बताऊंगा और साथ ही साथ दोस्तों एक हम लोग derbyshire को फेवर करके टीम बनाएंगे, क्योंकि देखो मैं नहीं चाहता कि ये जो मैच है हम लोग मिस करें। ग्रैंड लीग में दोस्तों जितना हो सके उतना कॉन्टेस्ट आप लोग खेल सकते हो। मैं आपको कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूंगा किस तरह से आप 5 से 6 कॉम्बिनेशन बना सकते हो। हम मैं आपको इस वीडियो में दोस्तों एक स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन बताऊंगा जो मेनली 5 और 6 के रेशियो पे रहेगा दोस्तों। और एक दोस्तों इंडिया को फेवर करते हुए मैंने 7 और 4 का कॉम्बिनेशन बनाया है। इसको दोस्तों ट्राई करना मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में यूज करने का। और दोस्तों यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, क्योंकि देखो बाई चांस कोई playing 11 जो आता है और उसमें कोई प्लेयर दोस्तों चेंज होता है, जो मैं आपको अभी टीम बताऊंगा उसमें कोई प्लेयर नहीं खेलता है बाई चांस, तो दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम पे टीम अपडेट करके प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो और दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बेल आइकन का दोस्तों घंटी जरूर बजा के रखना। बेल आइकन का दोस्तों घंटी बजाना बहुत ज़रूरी है। जो भी मैं वीडियो डालता रहूँगा दोस्तों t20 से रिलेटेड, चाहे वो इंटरनेशनल क्रिकेट से रिलेटेड हो दोस्तों, चाहे वो वुमेन क्रिकेट से रिलेटेड हो, आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और जो दोस्तों मैं वीडियो में कॉम्बिनेशन में बताऊंगा दोस्तों, जो वीडियो में कॉम्बिनेशन रहेगा उसके साथ आप इजीली कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके विन कर सकते हो। तो आप लोग ट्राई करना इस वाले मैच में ग्रैंड लीग तो 100% खेलना और साथ ही साथ दोस्तों हेड टू हेड में पैसा आप लोग खूब सारा इन्वेस्ट कर सकते हो। Head to head that means 2 member वाला, 3 मेंबर वाला में भी दोस्तों कर सकते हो और 4 मेंबर वाला में, इससे ज़्यादा वाला में नहीं करना। इससे ज़्यादा वाला में दोस्तों आपको इन्वेस्ट करना ही है तो आप मिनी जीएल खेल सकते हो, जो मैंने आपको पहले ही बताया है।
जैसे आपको मिल जाएगा उनचालीस वाला कॉन्टेस्ट, जैसे 59 वाला कॉन्टेस्ट दोस्तों, ये सब दोस्तों मिनी जीएल में आता है। मिनी जीएल का सबसे नीचे आप आओगे मोर कॉन्टेस्ट के ऑप्शन में तो आपको वहाँ पे मिनी जीएल का टोटल टीम आपको मिल जाएगा। आप देख सकते हो मैंने मोर कॉन्टेस्ट में आया, यहाँ पे आप देख सकते हो उनचालीस वाला दोस्तों ये मिनी जीएल का है, 59 वाला दोस्तों ये भी मिनी जीएल कॉन्टेस्ट है, 244 दोस्तों ये भी मिनी जीएल है। नीचे दोस्तों सभी कॉन्टेस्ट मिनी जीएल का है। तो आप लोग अपना बजट को ध्यान में रखते हुए दोस्तों मिनी जीएल 2 से 3 जरूर ट्राई करना खेलने का। और हेड टू हेड तो दोस्तों आज के मैच में और इस वाले मैच में प्लीज़ खेलना। दोस्तों हम लोग मैच डिटेल देखते हैं। मैच डिटेल में जैसा मैंने बताया दोस्तों आप सभी को 11 बजे से यह मैच स्टार्ट होने वाला है, तो दोस्तों आप लोग रेडी रहना 10 बजे से ही। और जैसा एक और मैच का मैंने वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किया है दोस्तों, आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाके देख लो, टाइम है अभी 10 बजे से दोस्तों एक और मैच स्टार्ट होने वाला है, वर्कशायर और लेंसी शायर का दोस्तों मैच होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है दोस्तों। यदि आप पैसा कमाना चाहते हो तो दोस्तों आप जरूर वो भी मैच का वीडियो देखना। और टेलीग्राम पे दोस्तों जो मैं टीम सेंड करूंगा उस टीम के साथ जा सकते हो, नहीं तो दोस्तों जो वीडियो में टीम रहेगा उसके साथ भी आप जा सकते हो। बात करें दोस्तों यहाँ का जो पिच रिपोर्ट क्या कर रहा है दोस्तों, जो पिच रिपोर्ट कर रहा है डर्बी का हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है, आपको मैंने पहले ही बताया है। और साथ ही साथ दोस्तों एवरेज स्कोर आप देख सकते हो 166 रन है इस ग्राउंड का। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने पिछले 5 मैचों में 2 मैच विन किया और दोस्तों 3 मैच बैटिंग सेकेंड करने वाली टीम ने विन किया है। तो ये बात का ख्याल रखिए, आप लोग टीम बनाइएगा दोस्तों। बात करें दोस्तों जो पिछला 5 मैच हुआ है उसमें 2 मैच दोस्तों ऐसा आया है जिसमें 200 प्लस का स्कोर लगा है बैटिंग फर्स्ट करते हुए, और दोस्तों बैटिंग सेकंड करते हुए एक बार तो 200 प्लस का स्कोर चेज भी हो गया था। डैट मीन्स आप जो टीम बना रहे हो उसमें आपको बैट्समैन ऑलराउंडर को फेवर करके टीम बनाना है। बॉलर्स दोस्तों ट्राई करना मिनिमम रखने का, जो विकेट टेकर बॉलर होंगे derbyshire और इंडिया के तरफ से उन्हीं को अपने टीम में रखना, नहीं तो जो मैं आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा उस कॉम्बिनेशन के साथ आप जा सकते हो और उसमें क्या चेंजेस कर सकते हो दोस्तों वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। बात करें दोस्तों दोनों टीमों का playing 11 आज के मैच में क्या हो सकता है। दोस्तों ये प्रोबेबल playing 11 है, फाइनल playing 11 दोस्तों मैं टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, तो ये बात का ख्याल रखिएगा। बात करें दोस्तों इंडिया की तरफ से संजू सैमसन का खेलना तय है, लेकिन दोस्तों मैं बता दूं ऋतुराज गायकवाड़ और ईशान किशन दोनों में से कोई एक ही आज के मैच में खेलते हुए आपको नजर आ सकते हैं। दीपक हुड्डा दोस्तों खेलेंगे, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या दोस्तों कैप्टन है, दिनेश कार्तिक, अक्षर पटेल, हर्षल पटेल दोस्तों आवेश खान खेलेंगे। लेकिन दोस्तों मुझे जहां तक लग रहा है उमर मलिक और अर्शदीप सिंह दोस्तों दोनों में से कोई एक खेलते हुए नजर आज आपको आएंगे। मे बी उमरान मलिक नहीं खेले, अर्शदीप सिंह आज फर्स्ट मैच खेल सकते हैं, तो ये बात का ख्याल रखिएगा। रवि बिश्नोई और चहल दोनों में से दोस्तों आज playing 11 में एक ही खेलेंगे। बात करें दोस्तों derbyshire का आज का क्या playing 11 हो सकता है, तो दोस्तों आपको कैप्टन शान मसूद ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे रीस के साथ। लॉक राइट दोस्तों बहुत ही आउटस्टैंडिंग हीटर है और 1 से 2 ओवर आपको बॉलिंग करके भी दे सकते हैं। हेड एंड केयर दोस्तों मेनली बॉलिंग कराते हैं, बैटिंग से भी कुछ स्कोर कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों मेनली बॉलिंग कराते हैं।
दोस्तों मैडिसन derbyshire के टीम के दोस्तों पूरे playing 11 के बैकबोन है, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है दोस्तों, आपको इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करना है। ब्रुक दोस्तों आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे, गेस्ट को आप ट्राई कर सकते हो, इनका रिसेंट फॉर्म अच्छा है, लेकिन यही है कि दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है। तो यदि आप ऐसा कॉम्बिनेशन बना रहे हो जिसमें आप टॉप ऑर्डर ड्रॉप कर रहे हो दोस्तों derbyshire का, उसमें दोस्तों गेस्ट को जरूर ट्राई कीजिएगा। आपको दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से एमसी किरनम बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों आज के मैच में। दोस्तों ये लेग, लेग आर्म गुगली कराते हैं और दोस्तों बैटिंग से भी स्कोर करते हैं, तो आप इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करना। ह्यूज दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर है derbyshire के, और दोस्तों एलेक्स थॉमसन दोनों दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। एलेक्स थॉमसन तो दोस्तों आपको बैटिंग से भी कुछ स्कोर करके दे सकते हैं। और लास्ट ऑप्शन दोस्तों Mark Watt, wicket taker bowler है दोस्तों, डेथ में ये मेनली, मेनली बॉलिंग कराते हैं और दोस्तों इनको मैक्सिमम विकेट डेथ में ही मिलता है। और दोस्तों एक ऑप्शन छूट गया था, उनका नाम है एस रिमसॉ। दोस्तों मैक्सिमम ये फास्ट बॉलिंग कराते हैं और इनका बात करें दोस्तों बॉलिंग लाइनअप का, तो मेनली आपको फर्स्ट ओवर, थर्ड ओवर और लास्ट में दोस्तों 15 ओवर और 17 ओवर ये बॉलिंग कराते हैं। ये मैंने अभी चेक किया था, पिछला इनका दो, दो मैच हुआ था उसके आधार पर मैंने बताया। उससे पहले देखोगे तो दोस्तों इन्होंने 10 ओवर के बाद भी कोई ओवर में कोई मैच में इन्होंने बॉलिंग कराया है। जैसा मैंने आपको बताया था, मैं अभी आपको दो कॉम्बिनेशन बताने वाला हूं। जो फर्स्ट कॉम्बिनेशन है इसमें आप देख सकते हो मैंने derbyshire के 6 प्लेयर को रखा है और इंडिया के 5 प्लेयर को ट्राई किया। डैट मीन्स ये 6 और 5 का कॉम्बिनेशन है derbyshire को दोस्तों फेवर करके। तो किस तरह से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो derbyshire को फेवर करके, तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में संजू सैमसन को रखना, क्योंकि बी गेस्ट काफ़ी नीचे आते हैं और दिनेश कार्तिक का भी दोस्तों सेम प्रॉब्लम है, ये बहुत ही नीचे आते हैं। तो संजू सैमसन बहुत अच्छे ऑप्शन है। फिर आपको बैटिंग सेक्शन से दोस्तों मैडिसन को जरूर ट्राई करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने ईशान किशन और सूर्य को दोस्तों ड्रॉप किया इस वाले टीम में, क्योंकि मुझे लग रहा है ईशान किशन इस वाले मैच में स्टार्टिंग में आउट हो जाएंगे और दोस्तों हम लोग derbyshire को फेवर करके टीम बना रहे हैं, तो इसलिए दोस्तों आप इन दोनों को ड्रॉप करके चल सकते हो। सूर्य कुमार यादव को दोस्तों आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन ईशान किशन को ड्रॉप करके चलना। शान महमूद बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अपने टीम के कैप्टन भी है और बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। रिसेंट फॉर्म इनका बताऊं तो दोस्तों 75, 61, 52 इस तरह से स्कोर करके दे रहे हैं, तो आप लोग इन्हें जरूर ट्राई करना। सो गायकवाड़ दोस्तों अभी तक कंफर्मेशन नहीं आया है, खेलेंगे खेलेंगे तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। दोस्तों पोली भी बहुत इंपॉर्टेंट बैट्समैन है, लेकिन उतने खास नहीं है, लेकिन आप इन्हें जीएल में जरूर ट्राई कर सकते हो। और Deepak Hooda small league grand league दोनों के लिए हम लोग के आज के इंपॉर्टेंट पिक है। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से हार्दिक पांड्या, एच केयर और मैंने एमसी मैक्रम को रखा है। ये स्मॉल लीग का टीम है derbyshire को फेवर करके। और एक्स्ट्रा ऑप्शन जानना चाहो तो दोस्तों एल रेस, एस कॉलिंग राइट दोस्तों बहुत ही ऊपर बैटिंग करने आते हैं, तो इन्हें आप लोग ट्राई कर सकते हो। और ए थॉमस भी अच्छे पिक हो सकते हैं आज के मैच के। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों एम सौ, युजवेंद्र चहल, भुवनेश्वर कुमार और वाट। इनको दोस्तों आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है। ग्रैंड लीग ग्रैंड लीग में दोस्तों आप डर्बी शायर के प्लेयर के तरफ से देखो तो आप ह्यूज को ट्राई कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए दोस्तों हम लोग वाट को लेके चलते हैं। तो दोस्तों ये हम लोग का टीम, कैप्टन वाइस कैप्टन देखो तो शान मसूद कैप्टन होंगे और वाइस कैप्टन मैंने दोस्तों एमसी किरणम को बनाया है। टोटली दोस्तों यह टीम मैंने डर्बी शायर को फेवर करके बनाया है। इस टीम का आप स्क्रीनशॉट ले लो दोस्तों। डर्बी शायर यदि सेकेंड बैटिंग करती है तो आप ये कॉम्बिनेशन को ग्रैंड लीग में तो दोस्तों जरूर ट्राई करना, क्योंकि देखो सभी कॉम्बिनेशन तो आप इंडिया को फेवर करके नहीं ना बना सकते हो, तो एक कॉम्बिनेशन ये ग्रैंड लीग के लिए आप इसको जरूर ट्राई करना। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे टीम टू। दोस्तों टीम टू हम लोग टोटली इंडिया को फेवर करके बनाया है। टीम टू का आप देखोगे कॉम्बिनेशन तो आपको जैसा मैंने बताया था, एक मैं आपको सात और चार का कॉम्बिनेशन बताऊंगा। आप देख सकते हो मैंने इसमें इंडिया के सात प्लेयर को रखा है और डर्बीशायर के चार प्लेयर को रखा है। इस टीम को दोस्तों आपको कैसे ट्राई करना है, यदि इंडिया फर्स्ट बॉलिंग कराती है तब तो दोस्तों इसको आप मिनी जीएल ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। टीम देख लो एक बार, आपको मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन में गेस्ट को रखा है, बैटिंग सेक्शन में सूर्य कुमार यादव, शान मसूद, दीपक हुड्डा और ईशान किशन को रखा है। दोस्तों आप यहाँ क्या चेंजेस कर सकते हो, आप सूर्य को ड्रॉप करना चाहते हो और संजू को रखना चाहते हो उस टीम में, तो आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से गेस्ट को ड्रॉप करना होगा और यहाँ पे संजू को पिक करना होगा और एक एक्स्ट्रा खिलाड़ी में आप ऑलराउंडर सेक्शन में एच केयर को अपने टीम में रख सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या और एमसी किरणम है। बॉलिंग सेक्शन में भुवनेश्वर, चहल, हर्षल पटेल और मैंने वाट को रखा है। दोस्तों यह टीम कब ट्राई करना है हम लोग को दोस्तों, यदि इंडिया बैटिंग फर्स्ट करती है तो। कैप्टन मैंने दीपक हुड्डा को दिया है और वाइस कैप्टन मैंने हार्दिक को दिया है। आप रिवर्स भी कर सकते हो, हार्दिक को कैप्टन करके वाइस कैप्टन दीपक हुड्डा को भी कर सकते हो। और एक्स्ट्रा कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग में दोस्तों ईशान किशन पर भी आप बना सकते हो और शान मसूद, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है और दोनों दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। और एक कॉम्बिनेशन में दोस्तों एमसी किरणम को जरूर करना, स्मॉल लीग में ही एमसी किरणम को आप कर सकते हो, ग्रैंड लीग में करना चाहते हो तो कर, करना, लेकिन मैं स्मॉल लीग में रिकमेंड करूंगा एमसी किरणम के साथ जरूर करने का। और दोस्तों यदि आप बॉलिंग बेस्ड कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो भुवनेश्वर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक है चहल के साथ। हर्षल पटेल को दोस्तों मैं नहीं फेवर करूंगा क्योंकि ये जो ग्राउंड है इस ग्राउंड में स्कोर काफ़ी लगते हैं और हर्षल पटेल का हम लोगों ने देखा है आयरलैंड के अगेंस्ट इनका फॉर्म काफ़ी ख़राब चला था। इन्होंने इंडिया में बहुत ही शानदार बॉलिंग करते हैं, लेकिन दोस्तों जहाँ स्विंग उपलब्ध होता है दोस्तों वहाँ पे इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन होता है। तो इसके लिए दोस्तों जीएल में भुवनेश्वर चहल पर ज़्यादा फोकस करना as comparison to Harshal Patel. तो दोस्तों ये था हम लोग का आज का आखिरी कॉम्बिनेशन। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया। पसंद आया तो दोस्तों एक लाइक करना और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो इस वीडियो से रिलेटेड आप कमेंट सेक्शन के नीचे ज़रूर लिखना, मैं ट्राई करूंगा तुरंत आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। तो दोस्तों आप सभी से हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.